बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद पहली बार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का दो दिवसीय दौरा सीमांचल में होने जा रहा है। राजनीतिक गलियारों के जानकार इस दौरे को बिहार मिशन के रूप में देख रहे हैं। शाह के दौरे से ही बिहार में सियासी हलचलें बढ़ गई हैं। वहीं जाप सुप्रीमो pappu yadav ने अमित शाह के दौरे पर कटाक्ष करते हुए कहा कि अमित शाह का जादू बिहार में चलने वाला नहीं है।
सीमांचल आने का आप शुरू कर रहे हैं सीमांचल से। सीमांचल और कोसी कंप्लीट रूप से ओबीसी, दलित, माइनॉरिटीज, कमजोर तबके, ऐसे लोगों का वोट अत्यधिक है, जो आपकी आइडियोलॉजी और आइडेंटिटी से मेल नहीं खाता है। आप उठा करके देख लें, जो अत्यंत पिछड़ा का वोटर है वो कंप्लीट आपकी आइडियोलॉजी से मेल नहीं खाता। जो माइनॉरिटीज हैं या दलित है, यादव हैं, अन्य लोग हैं, वो मेल नहीं खाता है। तो आप एक लाइन, एक संदेश देना चाह रहे हैं ना, आप आप वहाँ आएंगे, फिर वो पुरानी राग पाएंगे जो कभी 40 साल पहले, 50 साल पहले आप बांग्लादेशी, घुसपैठ, अब लगातार कि सीमांचल कंप्लीट देश के लिए खतरा बनता जा रहा है। तो आप हमेशा मुद्दों से डेविएशन क्यों करते हैं? और ये सीमांचल और बिहार में एक बात अमित शाह जी आपको मैं बता दूं, बिहार में ना तो कोई रिसोर्ट गया, ना कोई पैसा लगी, ना खर्चा हुआ, ना कोई बाहर विधायक जी गए और बैठे-बैठे सरकार बदल गई। देश में एक आपने सारे सरकार को रिसोर्ट ले गए, कर्नाटक से ले गए कांग्रेस को, मध्य प्रदेश से ले गए, गोवा से ले गए, महाराष्ट्र से ले गए, झारखंड पर वार कर रहे हैं और अब बिहार में नहीं ले जा पाए। तो बिहार का जो जीन है ना, वो हिंदू मुसलमान जाति पाति से थोड़ा, आप जो कहिएगा कि आप नीतीश कुमार बीजेपी में रह करके भी सेकुलर अपना इमेज को कभी, उनके एजेंडे को कभी लागू नहीं होने दिया। वो जो एजेंडा चाहते थे वो एजेंडे पर कभी नीतीश कुमार ने काम नहीं किया। तो बिहार को आप जहर पैदा नहीं कर पाइएगा, बिहार जहर नहीं होगा।
अमित शाह पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि देश के कई राज्यों जैसे कर्नाटक, मध्य प्रदेश, गोवा के विधायक और नेताओं को ले गए, अब झारखंड पर वार कर रहे हैं। इस तरह की राजनीति बिहार में नहीं चलने वाली। पंजाब केसरी टीवी के लिए Darbhanga से सुनील भारती की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।